हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी हम डिस्कशन करेंगे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में, लेकिन मुझसे एक सवाल भी पूछा गया था, लॉजिक का भी डिस्कशन करेंगे। काफी इंटरेस्टिंग सवाल है। जैसे कि सवाल क्या पूछा गया है, मंडे को क्या होने वाला है वो भी हम डिस्कस करेंगे। पहले सवाल सुन लो कि मार्केट में हमें पता है रेजिस्टेंस जोन है, ये अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो पहले एक सपोर्ट जोन था, हम जानते हैं, बहुत ही बेसिक सी चीज है, हैं, जो सब्सक्राइबर वीडियो देख रहे हैं, जो फैमिली मेंबर्स वीडियो देख रहे हैं, उन्हें तो पता ही है इस चीज का कि भाई अगर सपोर्ट है, ब्रेकडाउन मिलते ही वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है, ब्रेकआउट मिलते ही वो फिर से सपोर्ट बन जाता है, और ब्रेकडाउन मिलते ही फिर से वो रेजिस्टेंस बन जाता है। यहाँ पे ये सपोर्ट था, ब्रेकडाउन मिला, इसने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, फिर ब्रेकआउट मिला, फिर से इसने सपोर्ट की तरह एक्ट किया, फिर से ब्रेकडाउन मिला। अगर आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे तो आपको समझ में आएगा फिर से ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। ये पूरी सिचुएशन है। सपोर्ट था, ब्रेकडाउन मिलके रेजिस्टेंस बन गया, फिर ब्रेकआउट मिला, फिर सपोर्ट बन गया, फिर से ब्रेकडाउन मिल गया, रेजिस्टेंस बन रहा है। ये चीज हम बेसिक से जानते हैं। सवाल ये पूछा गया है कि अगर मार्केट रेजिस्टेंस जोन पे ओपन हो, जैसे कि यहाँ पे भी आपको रेजिस्टेंस जोन पे कई बार मार्केट ओपन होते हुए दिखाई दे चुका है, इसी सिनेरियो को अगर हम देखें, क्योंकि अगर हमारा सपोर्ट था, ब्रेकडाउन मिलती है तो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहे हैं, तो हमारी ट्रेड लेने के लिए क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, क्या सेटअप रहना चाहिए, हम कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, या हम अपनी ट्रेड की प्लानिंग कैसे कर सकते हैं। काफी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, कई बार आती है, तो एक एक पॉइंट ध्यान से समझना। अगर आप देखेंगे 5 मिनट का आपको टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, आपको यहां पे टाइप ऑफ हैमर बनती हुई दिखाई दे रही है। अब हैमर देखते ही या पिन बार बुलिश कैंडल देखते ही मन में क्या आता है ज्यादातर लोगों के कि बाइंग कर लो। भाई मार्केट ने गैप अप ओपनिंग देके आपको एक पॉजिटिव सिनेरियो भी दिखा दिया कि मार्केट पॉजिटिव है, ऊपर से बना दी मार्केट ने हैमर। लेकिन गड़बड़ क्या हो, कहां होती है, उन चीजों को समझ लो, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। हैमर का एक सेटअप होता है जहां पे वो जाके एक्टिवेट होता है, पिन बार बुलिश कैंडल का भी एक सेटअप होता है, दोनों का लगभग लगभग सिमिलर होता है। अगर आप देखेंगे जब ये सेटअप एक्टिवेट होते हैं तभी इन पे ट्रेड लेना चाहिए, पहली तो ये चीज, क्योंकि अगर मार्केट इससे ऊपर जाता, प्राइस एक्शन बनाता, तब ये सेटअप एक्टिवेट होता। फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने समझाया हुआ है, आपको Website पे भी मिल जाएगा हैमर से रिलेटेड, या फिर नहीं तो यूट्यूब का सर्च बॉक्स है जो वहां पे आप डालेंगे हैमर और उसके आगे चैनल का नाम, तो आपको वीडियो मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। पहली बात। दूसरी बात, जो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं, पहले से वीडियो देख रहे हैं, वो जानते होंगे कि बड़ी रेड कैंडल, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन रहती है। हम इनसे दूर रहते हैं, साथ के साथ साइडवेज मार्केट से भी दूर रहते हैं। यहाँ की सिचुएशन क्या है? बड़ी गैप अप ओपनिंग, तो इसका मतलब दूर रहना है। ऐसा क्यों कहता हूं? क्योंकि ये मार्केट फ्लो फ्लो में कभी तो बहुत ऊपर निकल जाता है, कभी बड़ी गैप अप ओपनिंग देके ये वहीं पे साइडवेज हो जाता है, चाहे गैप डाउन का सिनेरियो हो या फिर कई बार वहीं से ही एक रिटेस्ट मोमेंटम देता है। तो इसलिए इनके अलग-अलग सेटअप बनाए गए हैं। जैसे कि अगर मार्केट बड़ी गैप अप ओपनिंग देके सीधा ही चल रहा है तो कितना भी बड़ा मोमेंटम क्यों ना निकल जाए, कोई बात नहीं, शांति से बैठे रहो, देखते रहो। या तो मार्केट एक प्लेटफॉर्म बनाएगा आपको, एक साइडवेज चला जाएगा, फिर ब्रेकआउट देके चलेगा, या फिर कुछ वापस आके रिटेस्ट करके फिर प्राइस एक्शन बनाएगा, ये सिनेरियो हो सकता है। अगर बड़ी गैप अप ओपनिंग देके मार्केट साइडवेज हो रहा है तो या तो वो ब्रेकआउट देके चलेगा या फिर वो ब्रेकडाउन देके चलेगा। इस सिनेरियो को आप देख सकते हैं। अगर वो वापस आ रहा है तो बियरिश कैंडल बनाएगा और उस बियरिश कैंडल से नीचे मोमेंटम दिखाएगा। खासकर ज्यादा बेहतर भी होता है अगर पहली बियरिश कैंडल बन जाए और उससे नीचे मार्केट मोमेंटम दिखा दे, क्योंकि हम यहाँ पे सोच सकते हैं मार्केट गैप फिलिंग के लिए आ रहा है। तो इन सिचुएशन का आपको ध्यान रखना होता है। ठीक वैसे ये तीनों चीजें यहाँ पे भी अप्लाई होती है। जब हमें पता है कि मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन पे ओपन हो रहा है, जैसे मार्केट ने इसके नीचे कुछ टाइम स्पेंड करना शुरू किया, अगर ये इसका ब्रेकआउट देके चल देता तो हम यहाँ पे बाइंग का सिनेरियो पकड़ते, फिर अगला रेजिस्टेंस जोन हमारा ये हो जाता। यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस जोन से नीचे कुछ टाइम स्पेंड किया तो हैमर तो एक्टिवेट नहीं हो रहा था, फिर मार्केट ने जो जोन बनाया उसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलने लगा। अब यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि जो यहाँ पे मार्केट रुका है वो पहले दिन भी यहीं पे इसी रेंज में लगभग लगभग रुका था, तो हम इसके सपोर्ट का ब्रेकडाउन का इंतजार कर रहे थे इस रेंज का, भाई या तो इस रेंज से नीचे निकल जाए या फिर इस रेंज से ऊपर निकल जाए, क्योंकि इतने टाइम में मार्केट हमें ट्रेडिंग डे हाई और ट्रेडिंग डे लो भी बता चुका है। क्योंकि ये तो बता दिया ट्रेडिंग डे लो, ये बता दिया ट्रेडिंग डे हाई, तो अगर इसका ब्रेकआउट आता तो ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिल जाता, ये वाला सेटअप बन जाता। यहाँ पे अगर मार्केट का ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे रहा है तो इस ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन मिल जाता, ये वाला सेटअप बन जाता। तो ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया है और सीधे सीधे प्रीवियस डे क्लोजिंग पे मार्केट ने सपोर्ट लिया हुआ है। ये भी बात मैंने समझाई हुई है कि प्रीवियस डे हाई हो, प्रीवियस डे लो हो, या प्रीवियस डे क्लोजिंग हो, या फिर ट्रेडिंग डे हाई हो, या फिर ट्रेडिंग डे लो हो, प्रोबेबिलिटी ये होती है कई बार कि मार्केट अगर इन्हें ऊपर से नीचे अप्रोच कर रहा है तो ये सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकते हैं, या फिर नीचे से ऊपर की तरफ अप्रोच कर रहा है तो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या एक्ट किया है, सपोर्ट की तरह एक्ट किया। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता गलत कंफ्यूजन नहीं लगाना होता कि मार्केट हमेशा ही सपोर्ट की तरह भाई देने को ब्रेकडाउन भी दे सकता है तो यहाँ पे अलग सेटअप बन जाते हैं। या फिर अगर हम ट्रेड में पहले से बैठे होते हैं तो हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ पे पुट कर लेते हैं। जैसे यहीं पे ये एग्जांपल ले लेते हैं, आप ट्रेड में यहाँ से बैठे, मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, मार्केट ने प्रीवियस डे क्लोजिंग पे आपको सपोर्ट देना शुरू कर दिया। सपोर्ट लेके मार्केट ने यहाँ पे एक प्राइस एक्शन बनाया, कैंडलस्टिक पैटर्न भी बनाया, candlestick pattern free of cost मैंने सारे के सारे Website पे समझाए हुए हैं, Website का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, और मार्केट ने मोमेंटम दिखा दिया। अब अगर ऐसा होता मार्केट सीधा ही इसका ब्रेकडाउन देता, जो हमारा स्टॉप लॉस कहीं यहाँ पे पड़ा होता, हम उसे उठा के यहीं पे लगा लेते, क्योंकि इतना प्रॉफिट तो हमारे हाथ में आ जाता और हम इस पूरे मोमेंटम को भी पकड़ने की कोशिश करते। देखो यही ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होता है। कोर्स में थोड़ा सा और डिटेल में समझाया गया है कि प्रॉपर एग्जांपल के साथ समझाया गया है, प्रॉपर प्राइस एक्शन के साथ समझाया गया है ये चीजें। यहाँ पे भी मैं आपको, आपको बीच में आइडिया देता रहता हूँ, क्योंकि जो और भी सब्सक्राइबर है वो भी इन चीजों से रिलेट कर पाए या समझ पाए और एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की तरफ कदम बढ़ा पाए। तो यहाँ पे आपको सिचुएशन समझ में आई। फिर और भी चीजें, हालाँकि जिस भाई ने ये सवाल पूछा है उसका डाउट क्लियर हो गया होगा कि रेजिस्टेंस जोन पे कैसे पता लगाए कि मार्केट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। मैंने आपको तीन चीजें बताई कि अगर मार्केट उसी रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट देके चल रहा है तब क्या सिनेरियो है। दूसरा, यहाँ पे अगर साइडवेज दे रहा है तो ब्रेकआउट दे रहा है या ब्रेकडाउन दे रहा है। तीसरी चीज बताई कि अगर मार्केट ने यहीं पे ही कोई बेरिश कैंडल बनाई और उस बेरिश कैंडल से मार्केट नीचे आने लगा, यानी कि किसी तरह का कोई प्राइस एक्शन बना रहे, तो तब हम सोच सकते हैं कि भाई बाइंग साइड हमें बैठना है या फिर सेलिंग साइड बैठना है। पर लेकिन ट्रेड लेने से पहले हम नजदीकी सपोर्ट रेजिस्टेंस को मार्क करते हैं, इस चीज का आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अगर सिचुएशन यहाँ से कोई भी हो, अगर नजदीकी रेजिस्टेंस है तो ट्रेड नहीं लेंगे, नजदीकी सपोर्ट है तो ट्रेड नहीं लेंगे। फिर इन सपोर्ट या रेजिस्टेंस पे क्या प्राइस एक्शन बना है उसके अकॉर्डिंग ट्रेड लेंगे। आइए बाकी का भी लॉजिक का डिस्कशन करते हैं। फिर मार्केट ने एक रेंज बनाई और फिर से इसका ब्रेकडाउन दिया, तो यहाँ पे भी आपका एक सीधा सीधा काफी बेहतरीन सिनेरियो बना है। दूसरा प्लस पॉइंट क्या था, ये जो सिनेरियो बना है ये इसी रेजिस्टेंस जोन पे पड़ा है, तो ये भी आपके लिए एक कंफर्मेशन था। यहाँ से भी आपको चीजें होती हुई दिखाई दे रही है। जैसे कि ध्यान से देखो, अभी यहाँ पे आपको एक सिचुएशन बनती हुई दिखाई दी, काइंड ऑफ हैमर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपका हैमर एक्टिवेट हुआ है। भाई मार्केट में अगर आप देखेंगे जो पिछली कैंडल है उसके हाई का ब्रेकआउट दिया है, मार्केट ने एक मोमेंटम भी दिखाया है। हालाँकि ये सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग की अपॉर्चुनिटी थी, पहली बात। दूसरी बात, जब हमें दिखाई दे रहा है कि मार्केट एक मोमेंटम दिखा रहा है तो, और हम पहले भी प्रॉफिट बना चुके हैं, इस सिचुएशन पे प्रॉफिट बना चुके हैं, इस सिचुएशन पे प्रॉफिट बना चुके हैं, यहाँ ब्रेकडाउन पे प्रॉफिट बना चुके हैं, या तो ऐसी चीजों को अवॉइड ही कर दो, क्योंकि ये तीन बजे के आसपास आपको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर करना भी चाहते हैं तो सिर्फ रिस्क रिवॉर्ड रेशो का ध्यान करो, हाफ क्वांटिटी के साथ करो या फिर एक लोट के साथ करो, जैसे भी आपको बेहतर लगता है, जो भी आपने अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशो बनाया हुआ है उन चीजों को ध्यान में रखते हुए तब ये इस तरह के रिस्क लिए जाते हैं। सिचुएशन समझ में आई? अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ, ये वो नो ट्रेडिंग जोन की तरफ। लेकिन उससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि जो ऑफर चल रहा था वो एक दिन बाद एक्सपायर हो जाएगा, यानी कि 20% का ऑफर अभी सिर्फ और सिर्फ एक दिन के लिए बचा हुआ है। तो जल्दी से अगर आप इस ऑफर का फायदा उठाना चाहते हैं, इस 20% का जो ऑफ यहाँ पे दिया गया है इंटरडे स्ट्रेटेजीज पे, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। एक बात और चीजें ध्यान रखना, जो भी आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, चाहे वो वेबसाइट के हो, इंस्टाग्राम के हो या फिर Facebook के हो, वही हमारे ऑफिशियल है, ठीक है। और हम इंस्टाग्राम के थ्रू या Facebook के थ्रू या फिर और बाकी चीजों के थ्रू या किसी वेबसाइट के थ्रू आपसे किसी भी प्रकार के पैसे की डिमांड नहीं करते हैं। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अगर कोई आपसे पैसे मांग रहा है हमारा लोगो लगा के या हमारे नाम का चैनल बना के, तो उन चीजों से दूर रहना है। आपको ध्यान रखना है कि वो इस एक स्कैमर हो सकता है, तो पैसे बिल्कुल भी सेंड नहीं करने हैं। किसी भी तरह के फ्रॉड से आपको अपने आप को सुरक्षित रखना है। हाँ, वेबसाइट पे जो भी हमारा है वो सब एप्लीकेशन पे ही है, जहां पे मतलब हमारे ये कोर्सेज चलते हैं। बाकी और फिलहाल कोई ऐसी जगह नहीं है जहां से आ, ए, अगर कोई डिमांड कर रहा है तो उस चीज को एकदम रिपोर्ट करो, उसे ब्लॉक करो और उससे दूर रहो। सिचुएशन समझ में आ गई? और वैसे आपको मतलब अगर आपके पास फंड नहीं है कोई बात नहीं, YouTube चैनल पे फ्री में हम आपको इतनी इंफॉर्मेशन दे देते हैं। अगर आप इन्हीं चीजों को ध्यान से देखोगे तो आपको काफी हद तक मार्केट के लिए आइडिया लग जाएगा। हालांकि हाँ, कोर्स में हम कुछ एडवांस चीजें बताते हैं, वो एक अलग चीज है। प्रॉपर सेटअप बताते हैं, प्रॉपर एंट्री बताते हैं, प्रॉपर स्टॉप लॉस बताते हैं, प्रॉपर टारगेट बताते हैं, इन सारी चीजों को, बाकी और भी चीजें trading psychology, risk reward ratio या रिस्क मैनेजमेंट आपको किस तरीके से करना है, काफी कुछ चीजें समझाई गई है, लेकिन वो उस चीज के लिए पे कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम आपके लिए कुछ भेदभाव कर रहे हैं या वो कर रहे हैं, आपको भी एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी जा रही है। चलो यहाँ पे पहले नो ट्रेडिंग जोन को समझते हैं। यहाँ पे दो रेड लाइन दिखाई दे रही है, ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 19,391 की है, नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 19,318 की है, जो कि सेकंड का डे लो भी हमारे लिए क्या बन जाएगा, प्रीवियस डे लो बन जाएगा। एक और बात, प्रीवियस डे लो है, प्रीवियस डे क्लोजिंग है, ये दोनों काफी नजदीक दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे एक काफी अच्छा सिनेरियो बन सकता है जब जब हमने इस चीज का डिस्कशन किया है। तो आप यहाँ पे देखेंगे अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट में पॉजिटिव मोमेंटम आता है तो हमें इंतजार करना है 19,391 के ब्रेकआउट का। तो अगर इससे ऊपर प्राइस सस्टेन करता है तो मार्केट अपने Day High तक जा सकता है, जो कि हमारे लिए प्रीवियस Day High है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, वही रेजिस्टेंस जोन है जो कि मैं आपको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे समझा रहा था। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो अगला रेजिस्टेंस जोन, अगला जो हमारा बनेगा वो 1980 के राउंड आपको बनता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पे एक बात और ध्यान रखनी है, Previous Day High का आपको ब्रेकआउट भी मिलेगा, तो हमारा एक सेटअप भी है Previous Day High के ब्रेकआउट वाला सेटअप, उसके अकॉर्डिंग भी आप काम कर, कर सकते हैं। वहीं पे अगर बात करें मार्केट फ्लैट ओपन होकर दिखाता है आपको नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे हमें क्या देखना है, यहाँ पे हमें ये देखना है कि डे क्लोजिंग से अगर मार्केट नीचे रहता है और प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन दे देता है, इस सिचुएशन पे आपका जो Previous Day Low का सेटअप है वो एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ से अगर आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, आपके लिए जो सपोर्ट बनेगा, जो फर्स्ट जून का डे लो है ये आपका पहला सपोर्ट बनेगा। इसका अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो 26 का जो डे लो है ये आपका दूसरा सपोर्ट बनेगा। इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो ट्वेंटी फिफ्थ का डे लो है ये आपका अगला सपोर्ट यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देगा। मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ पिवट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे अगर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 19,403 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 19,458 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 19,510 पे हमें यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें अगर आपको देखने को मिला नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 19,287 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड सपोर्ट नजर आ रहा है 19,233 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 19,203 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों मैं आपको लास्ट में फिर से याद दिलाने देना चाहता हूँ कि अभी जो इंट्राडे स्ट्रेटेजीज वाला हमारा कोर्स है उस पर आपको 20% का ऑफर दिया जा रहा है। जल्दी इसका पार्ट टू आने वाला है और ये पार्ट वन है। उम्मीद है आप पार्ट टू के आने से पहले पार्ट वन को कंप्लीट कर लेंगे, जिससे कि आपको प्रॉपर आइडिया मिल सके कि पार्ट टू में क्या हो रहा है या किस तरह की सिचुएशन हो रही है, क्योंकि कुछ चीजें कुछ हिस्सा हम वहां पे भी डिस्कस करेंगे जिस जहां जहां पे जरूरत पड़ती रहेगी, जिन जिन चीजों की जरूरत पड़ती रहेगी, तो इसलिए आप पार्ट वन पहले ही खत्म कर लेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.